हेलो स्टूडेंट्स आज हम 205 पार्ट्थी के बेशी पार्ट्थी बॉत्नी के पेपर 3 के यूनिट 2 के बारे में बात्चित करेंगे थोड़ा सा उसके बारे में हम जान करेंगे बायो टेक्नोलोजी या जेव प्रध्योगी की जेव प्रध्योगी की क्या है बायो टेकनोलोजी दो शब्दों से मिलकर बना है जेविक एवं टेकनोलोजी बायो एवं टेकनोलोजी अता जीव विज्ञान की वश आखा जिसमें मानवित के लिए बायोजिकल प्रोसेस के अप्लिकेशन का हम अध्यन करते हैं, जेव प्रदेव की किया बायोटेकनलोजी कहलाती है, अनेक एरियाज में विज्ञानिकों ने इसे अनेक प्रकार से परिभाशित किया है, जैसे कि दी यूरोपीन फेडरेशन और बायो अनुषारएं करते हैं, जिव जैविक प्रिकरियाओं का मानू कल्यान के लिए लाग आख उत्पादों का निर्मान करना ही यही इसका सार है कि जीव एवं जयवं जयविक प्रकेरियाओं का मानव कल्यान के लिए लाबधाय कुदपादों का निर्मान करना है युएस नेशनल साइन्स वेटरेशन के अनुसार मानव कल्यान है तू लाबधाय कुदप्योगों के लिए विपने जयविक पतार्दों जैसे शुक्ष्म जीवों या सेलूलर कॉंपोनेंट्स का कंट्रोल्ड यूस की जेव प्रदग्य की है इसी प्रकार से जापनी जेव तकनिक विग्यानिकों ने भी अपनी परिभाशा दी है इसी प्रकार से इंटर्नेशनल यूनियर और प्यॉर अप्लाइट केमिस्ट्री के अनुसार वी भी नौद्धों की गतिविदियों और विक पादों को बनानें एवं पर्यावरन के ल इस प्रकार जेव प्रद्यगी की एक मल्टी डिसी प्लेनरी विज्ञान है जिसमें उतक सम्मर्धन यानि टीशू कल्चर, मॉलिकुलर बायोजी, जेनेटिक इंजिनियरिंग, माइक्रो बायोजी एवं हिमिनोलोजी अधिक शामित है अब हम दिखेंगे जेव प्रद्यगी की का इतिहास, history of biotechnology, किस प्रकार से बायोजी का इस्तिमाल हमारे शुक्ष्न जीवों का उप्योग करके या प्रद्यगी में इसका उप्योग करके किस प्रकार से मानुजीवन के लिए इसको लाबकारी बनाया गया शुक्ष जिवो द्वारा फर्मेंटीशन से मादक पे, दही, सिर्का, आधी बनाना राचीन तमजियों को पर दिखे उत्रा है सबसे पहले यही बनना शुरूरू में थे दही, सिर्का और यह मादक पे इस्ट को उपयोग करके B.R.M. शराब 6,000 रिसा पूरू में, सिर्का और पादन उद्यों की इसबणा फ्रांस में तोदू शताब दिना भी बहुत एक रांतिकारी जो एक सूचना आई वो लुईश पास्टर ने 1857 में बताया कि शुक्ष्ण जिवों द्वारा लेक्टिक अमल का फिन बन होता है और इस खोज की द्वारा इंडस्ट्रिल ब्याटेमिलोजी की शुरू है 1881 में सबसे पहले शुक्ष्ण जिवों से लेक्टिक अमल का उत्पादी जया गया इसके बाद बुक्नर ने 1897 में सेल्फ्री फर्मेंटेशन की खोज कर विद्वगों को एक नई दिशा दी 1928 में अलग्डेशनर फ्लाइमिंग द्वारा पैनिसिलिंड की खोज जिसको हमने वंडर ड्रग कहा तथा इस ट्रप्रमाइसिन की 1944 में तो जों वक्समें द्वारा खोज किये जाने से अब तक कई एंटिबाटिक्स की खोज की जाए हम सभी जानते हैं दितीवी शुद के समय 1944 में पैनिसिलियम नोटेटम से पैनिसिलिंड बनाया गया जिसका युद्धिस तरपर एज एंटिबाटिक की खोज किया गया सन 1953 में वाट्सन एंट्रीक ने डियने अनों की जी कुंडलेनी संरशना की खोज की तथा सन 1970 में अर्गोविंद खुराना ने डियने निकलोटाइट से टर्थरिम जीन का संस्टेशन है हम सभी जानते हैं इसके लिए उन्हें नोबल प्रुसकार से भी सम्मानित किया गया था कुछ फर्चों बाद 1970 में स्मिथ हेवं सहयोगियों ने रेस्ट्रिक्शन इंजाइंग की खोज की जिसका अनुकुलर बायोजी ने अनुप्रयोग किया गया जिस प्रकार से पैनिसीलिन की खोज एक बहुत बड़ा साबित हुआ था उसी प्रकार से रेस्ट्रिक्शन इंजाइंग की खोज भी बहुत बड़ा साबित हुआ बायो टेक्नोलोजी के इसके बाद में बायो टेक्नोलोजी पे बहुत सारे प्रयोग संभग हो सके रेस्ट्रिक्शन इंजाइंग की बाद में यह एंजाइंग डि प्रियोग में ले जाने लगी जिसके अंतरगर्ट जीनोम के आन्विक संगठन में परिवर्दन कर महत्तुकुन उत्पाद एवं जीनों के गुनों में सुधार किया जा सकते हैं यह एक बहुत ही रांतिकारी जो है वो खोश थी रेस्टिक्शन एंजाइम की इसकी वज़े से हमें इंजिनियरिंग में डियने रिकॉंबिनेंट डियने टेकनोलोजी का हमने की खोच हुई जिसके अंतरगर्ट जीनोम को ही हम बदल देते हैं और उससे हम हमारे लिए महत्तुकुन उत्पाद एवं जीनों के गुनों में ही सुधार किया करने में हम सफल हो पाए हैं यह सबसे पहले शराब उबियर उत्पादन हद्वीट का प्रियोग हुआ उसके बाद फर्मेंटेड ब्रेड और पानीर का उत्पादन हुआ इथनॉल का उत्पादन हुआ फ्रांस में सिर्का का उत्पादन को अधाफी में बताया 1857 में लूइश पैस्टर ने लेक्टिक एस और 1924 तक हमने पैनेसिलिन का वरत इस तरक उत्पादन एक इस्ट्रेक्ट्रमाइसिन की भी खोज़ हो चुकी जो कि दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंटिवाइटिक ने सब्सक्र में रेस्ट्रिक्ट्शन एंडोनुग्लेज की खोश हुई 1971 में राई जो भी हम से क्लैप्सी एलाम में निफ जीन का इस्टान अंतरन हुआ और उसके बाद में हम ट्रांजिनिक प्लान बनाने में काम्याँ होटा है 1972 में खुराना अटॉल ने संपून ट्रांसफर आरेनी जीन का अस्टिलेशन किया लगोरेटरी में 1973 में सौर पढ़्धम मसाफल जीन अभ्यांधरी की जेनेटिक इंजिनीरिंग का प्रयोग हुआ इसी प्रकार से मोनोक्लोन अंटिवाड़ी का उपादन है तुम हाइटरोगमा की तक्निक की खुश हुई में पुनर योगेश्ट प्रतियोगी की प्रतिया कवर्णन किया गया तथा डीने सीक्वेंस ग्याद करने की विदिदी गई एक्क्यासी में डीने संशलेशक का उठपादन हुआ 1982 में पुनर योगेश्ट रिकॉंबिनेंट डीने टेमोलोजी पर आतरी प्रत्थम जन्तू वैक्सीन नहीं करी यह भी एक माइल स्टॉन डेवलेप्मेंट हुआ प्लाजमिट की साहता से पौध में रुपान्त टर्ण किया गया और उप्योगी पौधे डिजिज रेजिस्टेंट पौधे अधिक अधिक बादन प्राप्त करने के लिए पौध में रुपान्त पौधा गया डियाई प्लाजमिट की साहता से PCR, Polymerized Chain Reaction, शुक्ष्म जीमोद और बड़े स्तर प्राउधिली रसाइनों को पदें शुरूए उसी प्रकार से एक और ग्रांतिकारी खोज हुई अब हम देखेंगे कि भारत में बायोटेक्निलोजी का क्या है हमने इसको कितना अपनाया है और किस प्रकार से हमने इसको पॉपिलर करने में प्रयास किये हैं सरकार ने भारत का जेव प्रदोगी की विभाग डिपार्ट्मेंट और बायोटेक्निलोजी प्रिग्या ने उन प चंडीगड में जी उवरा साहनी दब्यांत्री की अनुसंदान के विकास के लिए राष्टिक पुद्या ब्रदान के विए नई दिल्ली में CSIR है तो चिस्तर के शोध कारें तो यहां पर इन में बहुत सारे पसल सुधार के कारें किये जा रहे हैं इसी प्रकार से इसी प्रवर्धन के लिए इसी प्रवर्धन नाइक्र प्रवर्गेशन के लिए आए में संधानों को जी गई है टाटाउजान संधान नेशनल केमिकल लेबॉरेटरी पुने जैंग यूनिट जैंडी यूनिवेसिटी जोट की इसी प्रकार से इसी प्रकार से डीबीटी ने जो क्लोनित फासल है उनकी जर्म फ्रास के संधक्षन के लिए यहां पर हमें जो है यह जर्म प्लास्म का जो संधक्षन के लिए यहां पर रिपोजेटरी गाएगी है इसी प्रकार से डीबीटी ने उजदी पात्मों की जनंद्रव्य जर्म प्लासंध्षन के लिए जीन बैंक स्थापिट किये हैं कि आई में पी लखनाओ बीजी आरे द्रविंद्रम बीजी और नियूदली एक्सेक्टरा अब हम देखते हैं कि जो प्रद्योगी की का महत्त किया है इसके लिए हमने इतना इंवेस्टमेंट किया कि हूंने इसके लिए इतनी रिसर्च कि जो प्रद्योगी की मानव जीवन की रेतां तो महत्त कॉन है इस तक्नीक त्वारा कई महत्त कोना कभी कुछ पार्द से अल्कोल इंचाइम ग्लाइकोला की बनाए जाते हैं जिनकी लागत अपक्षकत कम होती है उनके व्रद इस्तप्रोत पादन के लिए इम्मोबिलाजेशन की विए यह संबभ हो सका है यह तक्नीक रची के लिए भी मैट्टून है निफ जीन इस्तान तो पात्तों में नाइटूजन इस्तरी करण की शम्ता उत्पन की जाती है पात्तों की पतिरोज शम्ता बढ़ा ही जा सकती है जैसे की कीट प्रपी रोधन वाइरस का वच्चिवान उखरण परथवार प्रपी रोधन चंपा का विधास किया जाता है तो अमिन में प्रोटीन का उत्पादन कर फसर की दुन वक्ता को बढ़ाया जा सकता है पशों में उत्तम जीन निवेच अंद्वारा मिल्क प्रोडक्शन ए पादन या जाता है ये सत्व जो आता है ये सिकंड्री में अर्टित की उसमाता हां थियने फिंगर प्रटंग मता प्रच कर चुदोर धिए हमारे पुलीस विवाग है उसमानों बहुत साहिता मिलती है थियमें फिंगर-पिंगर्टिंग içुन में उधिंण प्रशन बबारा इसी प्रकार से उतक समर्दम द्वारा आने की उत्पात प्राप किये जाते हैं जैसे कि पादा परम जंतु रोगों का अध्यान, मेटाबोलिक क्रियाओं का अध्यान, इत्यादिन, इसके अतिरिक तो इश्यो कल्चर के द्वारा वायरस मुक्त पादक, क्लोनल प्रोपोगेशन, हैपलोईड प्लांट्स का उत्पादन, सिंथेटिक सीट्स आधिक उत्पादन करने में ये प्याटिक नोजी विशेश सायक है पर्यावन संबंदी समस्यां को सुल जाने हैं एवं पर्यावन सुधार के लिए इसका उक्योग बहुत किया जाता है जीन अभियांत्री की द्वारा कई आनम अशिक रोभों को दूख किया जा जाता है जीसे जीन थेरपी कहता है ये भी एक्जिकित्सा की विक्यान में बहुत ही अंतिकारी पोज है कि मानों के मात्मुन अंगों को इस टायम सेल दवारा कल्चर करना तक हारतग रूवन की जीन थेरपी के परकिया जा रहा है उसमें बहुत हत्पत सकल राप्ट की जा तो ये सब इस लेक्च्चर में हमने जो बायो टेक्नोलोजी है जेव प्रोध्योगी की है उसका एक तो हमने इसमें परिचे लिया है कि बायो टेक्नोलोजी क्या है, बायो टेक्नोलोजी का इतिहास क्या है और ये हमारे जीवन में इसका महत्य क्या है, मैं उम्मीद करते हूं इस पार्ट 3 बॉटनी के स्टुडेंस के लेक्षर है ये बायो टेक्नोलोजी क्या परिचे समझने म मदद कर दो, तक यू